हेलो दोस्तों, आज की कहानी का सिर्षक है परमात्मा से संबंध एक बार एक पंडित जी ने एक दुकांदार के पास 500 रुपे रख दिये उन्होंने सोचा कि जब मेरी बेटी कि साधी होगी तुम मैं ये पैसा ले लूँगा कुछ सालों के बाद जब बेटी से आनी हो गई तो पंडित जी उस दुकांदार के पास गए लेकिन दुकांदार ने नकार दिया और बोला आपने कब मुझे पैसा दिया था बताए क्या मैंने कुछ लिख कर दिया है पंडित जी उस दुकांदार की इस हरकत से बहुत ही परिसान हो गए और बड़ी चिंता में डूब गए फिर कुछ तिनों के बाद पंडित जी को याद आया कि क्यों न राजा से इस बारे में सिकायत कर दूं ताकि वे कुछ फैसला कर देंगे और मेरा पैसा मेरी बेटी के बिवाह के लिए मिल जायेगा फिर पंडित जी राजा के पास पहुँचे और अपनी फरियाद सुनाई राजा ने कहा कल हमारी सवारी निकलेगी और तुम उस दुकंदार की दुकान के पास में ही खड़े रहना दूसरे दिन राजा की सवारी निकली सभी लोगों ने फूल मालाएं पहनाई और किसी ने आरती उतारी पंडित जी उसी दुकान के पास खड़े थे जैसे ही राजा ने पंडित जी को देखा तो उसने उन्हें प्रनाम किया और कहा गुरु जी आप यहां कैसे आप तो हमारे गुरु हैं आईए इस बग्गी में बैठ जाएए वो दुकानदार यह सब देख रहा था उसने भी आरती उतारी और राजा की सवारी आगे बढ़ गई थोड़ी दूर चलने के बाद राजा ने पंडित जी को बग्गी से नीचे उतार दिया और कहा पंडित जी हमने आपका काम कर दिया है अब आगे आपका भाग गया उधर वो दुकानदार यह सब देख कर हैरान था कि पंडित जी की तो राजा से बहुत ही अच्छी साथ गाठ है कहीं वे मेरा कबाड़ा ही न करा दे दुकानदार ने ततकाल अपने मुनीम को पंडित जी को डूंड कर लाने को कहा पंडित जी एक पेड की नीचे बैठकर कुछ विचार विमर्स कर रह थे मुनीम जी बड़े ही आदर के साथ उन्हें अपने साथ ले आए दुकानदार ने आते ही पंडित जी को प्रनाम किया और बोला पंडित जी मैंने काफी मेहनत की और पुराने खातों को देखा तो पाया की खाते में आपका 500 रुपया जमा है और पिछले 10 सालों में व्याज के 12,000 रुपय भी हो गया है पंडित जी आपकी बेटी भी तो मेरी बेटी जैसी ही है अता 1,000 रुपय आप मेरी तरब से ले जाईए और उसे बेटी की सादी में लगा दिजे इस प्रकार उस दुकांदार ने पंडित जी को 13,500 रुपय देकर बड़े ही प्रेम की साथ विदा किया तो दोस्तों जब मात्र एक राजा के साथ संबंद होने भर से हमारी विप्दा दूर हो जाती है तो हम अगर खुद से जोकी परमात्मा का अंस है और इस दुनिया के राजा यानि की परमात्मा से अपना संबंद जोड ले तो हमें कोई भी समस्या, कोई भी कठिनाई या फिर हमारे साथ किसी भी तरह के अन्याय का तो कोई प्रस्न ही नहीं उत्पन होगा तो दोस्तों हमेशा उस परमात्मा का धन्यवाद करते रहें और उनके समीप रहें कहानी सुनने के लिए धन्यवाद